नमस्कार, sbt news में आपका स्वागत है। पेश है सात जनवरी रविवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। जयपुर में चल रही अट्ठावनवीं डीजीआईजी कॉन्फ्रेंस में पीएम नरेंद्र मोदी ने हिस्सा लिया। कॉन्फ्रेंस में खालिस्तान आतंकवाद, साइबर सुरक्षा, कानून में बदलाव की जरूरत और ह्यूमन ट्रैफिकिंग पर चर्चा की गई। मोदी ने यहां हर राज्य के डीजीपी से मुलाकात की। इसके बाद उन्होंने कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। तीन दिन के इस सेमिनार में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल भी मौजूद रहे। जयपुर के राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर में हो रही इस कॉन्फ्रेंस के दूसरे दिन पहुंचे पीएम मोदी का शाह और डोभाल ने स्वागत किया। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से रविवार को असिस्टेंट प्रोफेसर, पीटीआई और लाइब्रेरियन एग्जाम दो हज़ार तेईस होगा। एग्जाम अजमेर, भरतपुर, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर जिला मुख्यालय पर होगा। इस कारण अजमेर और कोटा जिले में तीन घंटे इंटरनेट बंद करने का आदेश जारी किया गया है। एग्जाम में एक बार फिर इंटरनेट बंद होने से आमजन को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इससे पहले भी प्रतियोगी परीक्षा होने पर इंटरनेट बंद किया जाता रहा है। इससे सब्जी, दूध, फल सब्जी तक का डिजिटल पेमेंट रुक जाता है। इसके अलावा आने जाने के लिए कैब सहित अन्य ऑनलाइन लेन देन से जुड़ी सेवाएं भी बंद हो जाती है। जिम्मेदारों का तर्क रहता है कि इंटरनेट बंद करके पेपर लीक पर लगाम लगाई जा सकती है या नकल को रोका जा सकता है, लेकिन वास्तविकता में प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर फिर भी लीक हो चुके हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajan lal sharma ने कहा कि प्रदेश सरकार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में प्रदेशवासियों को जनहितैषी योजनाओं के माध्यम से लाभान्वित करने के लिए संकल्पित है। पीएम नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में सीएम bhajan lal sharma ने कहा, केंद्र सरकार द्वारा संचालित जन कल्याणकारी योजनाओं से करोड़ों लोगों के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आया है। उनका जीवन स्तर ऊपर उठा है, उनके सुनहरे भविष्य का मार्ग प्रशस्त हुआ है। सीएम bhajan lal sharma ने कहा, इंदिरा रसोई योजना की समीक्षा कर इसमें निहित सभी खामियों को दूर कर नव योजना के तहत प्रदेश में आमजन को पौष्टिक एवं गुणवत्तापूर्ण भोजन उपलब्ध करवाना हमारा ध्येय है। इस योजना की समीक्षा में कई कमियां पाई गई। वर्तमान मेन्यू में भोजन की मात्रा लगभग साढ़े चार सौ ग्राम है, जो पर्याप्त नहीं है। congress नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा चौदह जनवरी को मणिपुर से शुरू होने वाली है। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने शनिवार को भारत जोड़ो न्याय यात्रा का लोगो और टैगलाइन न्याय का हक मिलने तक भी लॉन्च किया। राहुल गांधी ने अपने एक्स हैंडल पर यात्रा के लोगो और टैगलाइन के साथ एक वीडियो पोस्ट किया। राजस्थान लोक सेवा आयोग के तत्वाधान में आज रविवार को सहायक आचार्य, होम साइंस, लाइब्रेरियन और पीटीआई परीक्षा दो हज़ार तेईस का आयोजन होगा। सचिव रामनिवास मेहता ने बताया कि दोपहर बारह बजे से दो बजे तक राजस्थान के सामान्य ज्ञान प्रश्न पत्र की परीक्षा कराई जाएगी। परीक्षा अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा व उदयपुर जिला मुख्यालय पर होगी। अजमेर में सुबह ग्यारह से दो बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा। अभ्यर्थियों को ओ एम आर शीट में चार विकल्पों में से सही उत्तर नहीं देने की स्थिति में पांचवां विकल्प भरना अनिवार्य होगा।
राजस्थान की उप मुख्यमंत्री diya kumari ने कार्य की गुणवत्ता के साथ किसी प्रकार का समझौता नहीं करने एवं गुणवत्ता खराब करने वालों पर सख्त कार्यवाही करने के निर्देश दिए हैं। diya kumari ने शनिवार को सचिवालय में आयोजित वित्त, सार्वजनिक निर्माण विभाग, महिला एवं बाल विकास विभाग और पर्यटन, कला एवं संस्कृति विभाग की योजनाओं की समीक्षा बैठक में ये निर्देश दिए। उन्होंने वित्त विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक में राजस्थान की वित्तीय स्थिति को लेकर कई महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की। राजस्थान में नई भाजपा सरकार लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लग गई है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के तहत लोगों को ज्यादा से ज्यादा लाभ मिले, इसे लेकर काम किया जा रहा है। लेकिन जयपुर जिले में हजारों लाभार्थियों की जांच में सामने आया है कि वो अभी जनाधार से मैपिंग नहीं है। ऐसे में उज्ज्वला योजना का फायदा भी उन्हें जब तक नहीं मिलेगा जब तक वो जनाधार मैपिंग नहीं करा लेंगे। उचित मूल्य दुकानदार के माध्यम से करीब चौपन हजार से अधिक लाभार्थियों को जनाधार की मैपिंग की जाएगी। दिल्ली की एक अदालत ने शनिवार को आबकारी नीति मामले में जेल में बंद आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को आगामी राज्यसभा चुनाव में नामांकन फॉर्म दाखिल करने के लिए व्यक्तिगत रूप से आने की अनुमति दी। इससे पहले शुक्रवार को राउज एवेन्यू कोर्ट ने संजय सिंह को राज्यसभा के सदस्य के रूप में दोबारा नामांकन फॉर्म भरने की इजाजत दे दी थी। विशेष जज एम के नागपाल ने संजय सिंह की तरफ से दायर आवेदन स्वीकार कर लिया था। भारतीय सेना की ओर से चौदह जनवरी को अलवर में इंदिरा गांधी स्टेडियम में आठवां सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस समारोह का आयोजन होगा। इसका उद्देश्य पूर्व सैनिकों, वीर नारियों का सम्मान, उनके दस्तावेज संबंधी समस्याओं के निवारण के साथ ही उनको चिकित्सा, आर्थिक अनुदान और सरकार की ओर से प्रायोजित कल्याण कार्यक्रमों की जानकारी उपलब्ध कराना है। इस कार्यक्रम में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के शामिल होने की संभावना है। राजस्थान में अजमेर संभाग के ब्यावर नगर परिषद में बाईस जनवरी का अवकाश घोषित किया गया है। ब्यावर नगर परिषद आयुक्त ने अपनी शासकीय शक्तियों का प्रयोग करते हुए अयोध्या में श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन बाईस जनवरी को परिषद में अवकाश घोषित किया है। बाड़मेर जिले के इंडस्ट्रियल एरिया में शुभम मोटर्स के नाम से टी वी एस सर्विस सेंटर में शनिवार शाम अचानक आग लग गई। बताया जा रहा है कि गैरेज में शॉर्ट सर्किट से आग लगी। हालांकि आग लगने के कारणों की पुलिस ने पुष्टि नहीं की है। आग में एक कार जल गई और मोटर पार्ट्स व सामान जल गया। टोंक में अवैध बजरी खनन और परिवहन पर अंकुश लगाने के लिए एस पी राजऋषि राज ने सख्त कदम उठाए हैं। जिस थाना क्षेत्र में अवैध बजरी खनन और परिवहन होता मिला तो संबंधित थाना प्रभारी जिम्मेदार होगा। एस पी उसके खिलाफ विभागीय कार्यवाही करेंगे। जांच में जितनी लापरवाही पुलिस की पाई जाएगी उसी हिसाब से संबंधित थाना प्रभारी के खिलाफ कार्यवाही की जाएगी। जयपुर समेत प्रदेश के सभी शहरों में आज से वोटर लिस्ट में नए वोटर्स का नाम जोड़ने का अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान के तहत बाईस जनवरी तक आवेदन कर सकेंगे। लोकसभा चुनाव को देखते हुए निर्वाचन आयोग ने ये विशेष अभियान चलाया है। इसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से आवेदन कर सकते हैं।
राजस्थान बोर्ड परीक्षा का नाम सुनते ही अच्छे अच्छों का माथा ठनक जाता है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने माध्यमिक के बाद उच्च माध्यमिक परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए भी संशोधित पाठ्यक्रम के आधार पर मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिए हैं। इस बार पैटर्न में खासा बदलाव किया गया है। थोड़ी सी सावधानी बरती गई तो विद्यार्थी अच्छे और थोड़ी सी लापरवाही बरतने पर अंकों का नुकसान झेलना पड़ेगा। बोर्ड के प्रश्नों का अलग अलग अंक भार है। राजस्थान के सरकारी अस्पतालों के दवा काउंटर से मरीजों की दवाइयां निःशुल्क भले ही दी जाती हो, लेकिन राज्य सरकार इन दवाओं की खरीद के साथ मरीज तक इसे पहुंचाने की आपूर्ति चेन पर भारी खर्चा करती है। इसके अतिरिक्त सालाना करीब एक हजार करोड़ रुपए इन दवाओं की खरीद पर खर्च हो रहे हैं। इसके बावजूद कई मरीज और कार्मिक इसका मोल नहीं समझ पा रहे हैं। कई मरीजों को एक सप्ताह, पंद्रह दिन, एक महीने या दो महीने तक दवा भी दी जाती है। इनमें से कुछ दवा का मरीज उपयोग नहीं कर पाता है और घर पर ही पड़ी रहती है। ऐसे में इन दवा को वापस काउंटर तक मंगवाने का मजबूत सिस्टम अब तक नहीं बन पाया है। वहीं मरीज और उनके परिजन भी इन दवा को लौटाने का प्रयास नहीं करते। जानकारी के मुताबिक दवा योजना की शुरुआत के साथ ही दवा लौटाने के लिए सरकारी अस्पतालों में ड्रॉ बॉक्स लगाने की व्यवस्था की गई थी। अब ये बॉक्स अस्पताल में कहाँ है, किसी को पता नहीं है। तो फिलहाल खास खबरों में इतना ही और ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए sbt news. धन्यवाद।